इतना ही नहीं, पिछले वर्ष की तुलना में इस साल सोयाबीन के भाव में लगभग एक हज़ार से ज़्यादा की गिरावट आ चुकी है। पिछले वर्ष फरवरी महीने के दौरान सोयाबीन के भाव पचपन सौ रुपये प्रति क्विंटल के आसपास थे, लेकिन इस साल सोयाबीन के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल से भी नीचे चल रहे हैं। सोयाबीन के भाव में यह गिरावट किसानों के लिए सबसे बड़ी चिंता का विषय बनी हुई है। दरअसल लंबे समय से गिरावट जारी रहने के कारण किसानों और व्यापारियों को भी आगे की स्थिति दिखाई नहीं दे रही। सोयाबीन के भाव निकट भविष्य में क्या रहेंगे, यह प्रश्न सभी के मन में है। सोयाबीन भाव की इस रिपोर्ट में आइए जानने की कोशिश करते हैं कि सोयाबीन के भाव आगे क्या रहेंगे। दरअसल रबी सीजन की शुरुआत के बाद भी सोयाबीन के भाव में बढ़ोतरी नहीं हो पाई, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों से इन दिनों सोयाबीन की आवक भी कमजोर है और किसान रबी फसलों की कटाई में भी व्यस्त हैं। आवक की कमी के कारण प्लांट पूरी क्षमता से नहीं चल पा रहे। साथ ही देखा जाए तो वैवाहिक सीजन की वजह से सोया तेल में मांग जोरदार है। आगे होली की मांग भी निकल रही है, जबकि सोया तेल का स्टॉक बाजारों में पर्याप्त मात्रा में नहीं है। बीते दिनों की गिरावट को देखकर स्टॉकिस्ट भी फिलहाल संभल कर खरीदारी कर रहे हैं। ऐसे में अब सोयाबीन के भाव में तेजी को थोड़ा सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। उधर दूसरी तरफ देखा जाए विदेशी बाजार सोयाबीन के भाव में बढ़ोतरी को फिलहाल सपोर्ट नहीं कर रहे। विदेशों में कमजोर मांग के कारण सीबोर्ड सोयाबीन कई सालों के निचले स्तर पर आ गया है। ब्राजील से कड़ी प्रतिस्पर्धा के बीच अमेरिकी सोयाबीन साप्ताहिक निर्यात चौरासी फीसद गिरकर पचपन हजार नौ सौ टन पर पहुंच गया है। उधर अमेरिका और ब्राजील से सोयाबीन की खरीद की खबर से भी कीमतों पर दबाव बढ़ा है। वहीं एक दशमलव जीरो चार लाख टन सोयाबीन के साथ तीन जहाज ब्राजील बंदरगाह से अमेरिका के लिए रवाना होने वाले हैं। ब्राजील से अठतीस फीसद सोयाबीन क्षेत्र की कटाई हुई है, जबकि पिछले साल यह साढ़े चौंतीस फीसद थी। ब्राजील में सोयाबीन की कटाई पूरी होने के बाद ही विदेशी बाजारों में सोयाबीन भाव की पूरी स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। ऐसे में अब बात करें अगर अर्जेंटीना की, तो अर्जेंटीना में कृषि मंत्रालय की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि ब्राजील में सोयाबीन का उत्पादन घटने की संभावना है, लेकिन उपज घटने के बावजूद भारत से इसकी सप्लाई हो जाएगी। अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन अनुमान पाँच करोड़ टन का लगाया गया है। उधर अमेरिकी कृषि विभाग की रिपोर्ट में वैश्विक तिलहन उत्पादन वर्ष 2023-24 में घटाकर 6,590 लाख टन होने का अनुमान लगाया है। यह कटौती ब्राजील में सोयाबीन और चीन में सनफ्लावर सीड का उत्पादन कम होने की वजह से की गई है। हालांकि इसकी भरपाई भारत में sarson का उत्पादन बढ़ने से हो जाएगी। सोयाबीन और sarson दोनों के उत्पादन बढ़ने से हो सकती है। सोयाबीन के दाम भी बारह दशमलव छः पाँच डॉलर प्रति बुशल रहने की संभावना फिलहाल व्यक्त की गई है, जो कि पिछले साल से कम है। रिपोर्ट में विश्व में सोयाबीन का उत्पादन उनतालीस करोड़ नवासी लाख टन से घटाकर उनतालीस करोड़ तिरासी लाख टन रहने का अनुमान लगाया गया है। अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन साल 2023-24 में 5 करोड़ टन होने का लगाया गया है, जबकि 2021-22 में सूखे की वजह से 2.5 करोड़ टन और वर्ष 2021-22 में 4 करोड़ उनतालीस लाख टन हुआ था। चीन में चालू वर्ष में 2 करोड़ 8 लाख टन, जबकि 2022-23 में 2 करोड़ 2 लाख टन और 2021-22 में 1 करोड़ तिरसठ लाख टन उत्पादन हुआ था। ऐसे में अमेरिका से सोयाबीन का निर्यात घटेगा, जबकि अर्जेंटीना, ब्राजील से बढ़ने की संभावना है। वहीं अगर भारतीय बाजारों की बात की जाए तो पिछले दिनों महाराष्ट्र में MSP पर खरीद का खूब प्रचार प्रसार किया गया, किंतु अभी तक खरीद शुरू नहीं हुई। MSP से नीचे सोयाबीन बिक रही है। वास्तव में भारतीय किसानों का भाग्य सोया मील के निर्यात से जुड़ चुका है। किसान यह अंदाजा लगा लेने के लिए मजबूर है कि सोया मील का निर्यात होगा या नहीं। यदि नहीं होता तब उद्योग के साथ स्टॉकिस्ट किसानों को भी घाटा उठाना पड़ सकता है। जबकि दूसरी तरफ सोयाबीन का कैरी ओवर स्टॉक कुछ उद्योग काफ़ी ज़्यादा बता रहे हैं और प्लांट अपनी सुविधा के अनुसार सोयाबीन में खरीदारी कर रहे हैं। सोया मील का निर्यात कमज़ोर होने से क्रशिंग भी कम हो रही है और इसका सीधा बोझ किसानों पर आ रहा है, क्योंकि सोयाबीन MSP से काफ़ी नीचे बिकने लगा है। उधर भारतीय बाजारों में sarson की फसल के दबाव की वजह से भी सोयाबीन के भाव पर असर पड़ा है। नई फसल मंडियों में बड़ी मात्रा में आने के बाद सोया तेल भी दबाव में आ सकता है। फिलहाल पाम अथवा सोया तेल में तेजी के आसार नजर नहीं आ रहे। उधर मलेशिया से कमजोर निर्यात बेहतर उत्पादन में बढ़त पर ब्रेक लगाता नजर आ रहा है। और वहीं मलेशिया ने मार्च महीने में crude पाम तेल का निर्यात शुल्क में कोई परिवर्तन नहीं किया। टैरिफ से बाजार पर कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। और एक अन्य रिपोर्ट में कहा गया है कि अमेरिका में जनवरी महीने में एक सौ पिचासी दशमलव सात आठ जीरो मिलियन बुशल सोयाबीन की पेराई की गई है, जो कि दिसंबर महीने से उनचास फीसद कम है। बताया जाता है कि भीषण ठंड की वजह से परिचालन में जो पेराई है वो घटी है। अमेरिका में सोया तेल का स्टॉक 10 फीसद बढ़कर एक दशमलव पाँच जीरो सात बिलियन पाउंड से अधिक हो गया है। वहीं अमेरिका में सोयाबीन का उत्पादन 2023 से 8 फीसद अधिक है, जो कि चार दशमलव पाँच जीरो पाँच बिलियन बुशल तक पहुंचने का अनुमान है। वहीं सोयाबीन का साप्ताहिक निर्यात तीन से आठ लाख टन, तीन से आठ लाख टन अनुमान की निचली सीमा तीन लाख तिरपन हजार टन पर सिमट गया है। विश्व में उत्पादन को देखते हुए किसानों को मूंगफली, तिल्ली की ओर ध्यान केंद्रित कर देना चाहिए, क्योंकि सोयाबीन फिलहाल लाभ की खेती दिखाई नहीं दे रही, उत्पादकता भी नहीं बढ़ सकती है। ऐसे में सोयाबीन MSP से नीचे भी बिक रहा है।
अब सवाल ये उठता है कि राज्य सरकारों को इस ओर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आगामी बोनी सोयाबीन की ही होगी और हो सकता है किसान इससे मुंह मोड़ना शुरू कर दें। गौरतलब है कि किसानों को प्रति साल कुछ न कुछ मात्रा में अगर सोयाबीन का रकबा घटे तो शायद अच्छे भाव मिल पाए, क्योंकि कम उत्पादन होने पर ही सोयाबीन के भाव बढ़ सकते हैं। फिलहाल उद्योग के पास आयात शुल्क बढ़ाने के अलावा कोई भी सुझाव नहीं है। ऐसे में सरकार ने वायदा बंद करके और आयात शुल्क में राहत देकर आम उपभोक्ताओं का तेल निकलने से बचा लिया, लेकिन इससे किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। अब सोयाबीन के भाव तभी बढ़ पाएंगे जब सरकार इसमें हस्तक्षेप करे। ऐसे में सरकार आयात शुल्क लगा सकती है और समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी शुरू कर सकती है। बहरहाल इसके अलावा फिलहाल सोयाबीन की कीमतें उठती हुई नजर नहीं आ रही। जानकार मानकर चल रहे हैं कि जिस तरीके से सिनेरियो बनता हुआ दिखाई दे रहा है, सोयाबीन के भाव फिलहाल दबाव में बने रह सकते हैं। रिपोर्ट पसंद आई हो तो इस रिपोर्ट को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Bureau report, market times TV.